मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आज से शुरू हो रहा है महासंग्राम। BA second year की क्लासेज आज से प्रारंभ हो रही हैं और मॉडल क्वेश्चन भी पेपर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि BA second year पे या फिर बीए जो थर्ड ईयर वाले छात्र हैं, अगर आप लोग डेली क्लासेज ज्वाइन करेंगे तो मैं 60 से 70% की गारंटी ले सकता हूं आपको सफलता दिलाने की, यानी कि एग्जाम में पास कराने की और अच्छे मार्क्स भी दिलाने की। तो आप लोग पर डे क्लासेस अटेंड करिए, वो हर सब्जेक्ट की सारे प्रोवाइड करेंगे, हिंदी, इंग्लिश, सोशोलॉजी, हिस्ट्री और भी जो भी कोर्स हैं, जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं, उनकी भी मॉडल पेपर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आज से शुरू हो रहा है, यानी कि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BA second year Hindi model question paper के बारे में, कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे BA second year में, कितने घंटे का टाइम मिलने वाला है और आप लोगों का कितने अंक का पूर्णांक होगा, सारी जानकारी आपको मिलेगी। वीडियो को शुरू से लास्ट तक बने रहिएगा और पूरा का पूरा मॉडल पेपर भी हम आपको प्रोवाइड करेंगे, किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, कौन-कौन से कितने शब्दों में आप लोगों को उनको हल करना है, आंसर देना है। चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो चैनल पर पहली बार छात्र आए वो सब्सक्राइब करके जाएंगे, क्योंकि पर डे आपको क्लासेज यहाँ पर मिलने वाली है। तो साफ सुथरी बात यह है, जो भी BA second year के छात्र वो चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी को हों, उनकी परीक्षाएं लगभग लगभग 98% यूनिवर्सिटियों में लिखित तो होने वाली है। 100 नंबर का पेपर होगा, 3 से 3.5 घंटे का आप लोगों को टाइम मिलेगा अलग-अलग यूनिवर्सिटियों के हिसाब से, और उसमें 3 तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा अति लघु उत्तरीय, दूसरा होगा लघु उत्तरीय और तीसरा होगा विस्तृत उत्तरीय। अलग-अलग यूनिवर्सिटियों में कुछ चेंजेस हो सकते हैं, ये आपकी यूनिवर्सिटी पे डिपेंड करता है। और जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे उनके आंसर आप लोगों को 50 शब्दों में देने हैं, और जो लघु उत्तरीय प्रश्न हैं उनके आंसर आप लोगों को 2 से 250 में देने हैं शब्दों में आंसर, और जो विस्तृत उत्तरीय हैं उनके कम से कम आप लोगों को 400-500 शब्दों में उनका आंसर देना है। तो चलिए बता आपको हम प्रोवाइड करते हैं आज का मॉडल पेपर और कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में आने के ज़्यादा चांसेस हैं। आज का है ये पहला मॉडल पेपर, आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो देखते हैं कौन से क्वेश्चन आपको पढ़ के जाना है और कौन से नहीं पढ़ के जाना, ये भी हम आपको बताएंगे। चलिए ये पूरा का पूरा मैंने मॉडल पेपर तैयार कर लिया कि अति लघु उत्तरीय में कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लघु उत्तरीय में, विस्तृत उत्तरीय में सारी जानकारी आपको आगे मिलेगी। पहला क्वेश्चन मैंने लिखा है मॉडल क्वेश्चन पेपर में कि मैथिली, ये सारे क्वेश्चन जो है वो किस हिसाब से आप लोग इस, ये मत सोचिएगा, ये पिछले कई सालों के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे क्वेश्चन पेपर और कुछ कई सालों के एक्सपीरियंस से मैं आप लोगों के सारे क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहा हूं, ठीक है। याद रखिएगा ये जो पूरी की पूरी वीडियो है इसमें चांसेस बहुत है आपके क्वेश्चन जो मैं बताने वाला हूं आने के एग्जाम में, ठीक है। लिखा है कि मैथिली शरण गुप्त किस युग के कवि हैं।
मोस्ट और टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ये आप लोग पढ़ लीजिएगा गूगल पे डाल के या फिर अपनी सीरीज में या फिर आपके पास बुक है उसमें पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आंसर मैं आप लोगों को इस वीडियो में नहीं बताने वाला हूं। अभी लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आंसर क्यों नहीं बताऊंगा और बताऊं या फिर ना बताऊं, इसके बारे में हम लास्ट में डिस्कस करेंगे। पहले हम आपको मोस्ट और टॉप लेवल के क्वेश्चन प्रोवाइड कर देते हैं कि ठीक है, क्योंकि आप सभी की कन्फ्यूजन है कि सर क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं लेकिन पढ़ के कौन से जाने हैं, तो वो मैं क्लियर कराऊंगा। पहला क्वेश्चन आपने पढ़ लिया। दूसरा क्वेश्चन है कि द्विवेदी युग के प्रमुख कवियों का नामोल्लेख कीजिए। द्विवेदी युग के कौन कौन से प्रमुख कवि हैं उनके नाम लिखना है। कम से कम आप लोगों को लघु उत्तरीय प्रश्न नहीं है, अति लघु उत्तरीय तो कम से कम छः से सात, जो भी आपको कम से कम पाँच तो ज़रूर लिखिएगा, ठीक है, द्विवेदी युग के कवियों के नाम, ठीक है। दो क्वेश्चन क्लियर हो गए। अगला क्वेश्चन है कि भारतेंदु युग की किन्हीं चार विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। जो भारतेंदु युग है उसमें क्या चार विशेषता हैं, उसको आप लोगों को पॉइंट वाइज करके एक विशेषता, दो विशेषता, तीन विशेषता, चार विशेषता, इसी वाइज चार लाइन में लिखनी है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारतेंदु युग के प्रगतिशील कवियों के नाम लिखना है। तो भारतीय के जो प्रगतिशील, ठीक है, कवि हैं उनके नाम लिखना है। मैं आपको ये भी बता दूं कि क्वेश्चन जरा सा भी हार्ड नहीं आएंगे। जो छात्र पढ़ के जाएंगे, जो मेरी क्लास अटेंड करेंगे, जो सीरीज से पढ़ के जाएंगे, उनके लिए ज़्यादा हार्ड नहीं रहेंगे। जो पढ़े ही नहीं हैं, जिन्होंने क्लासेज ही नहीं की हैं, तो उनको तो क्वेश्चन कोई भी पूछ लिया जाए उनको तब भी हार्ड लगेगा, ठीक है, ये याद रखिएगा। फिलहाल आप लोग फोकस करिए, अब हम आपकी पूरी जिम्मेदारी लेते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारतेंदु युग की काव्य भाषा संबंधी, ठीक है, अवधारणा पर प्रकाश डालिए। भारतेंदु युग की जो काव्य भाषा है उस, ठीक है, उससे संबंधित जो उसकी अवधारणा है उसके बारे में लिखना है। बस पचास शब्दों में कम से कम छः से सात, पाँच छः लाइन में आप लोग लिख दीजिएगा, पूरे हो जाएंगे पचास वर्ड। हम अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। छः नंबर क्वेश्चन है कि छायावाद का आरंभ किस कवि की रचना से माना जाता है। देखिए बहुत सारे युग हैं, छायावादी युग, छायावाद युग, प्रगतिशीलवाद युग और प्रयोगवाद युग, बहुत सारे युग हैं। तो उसमें से जो छायावाद युग है उसका आरंभ किस कवि की रचना से माना जाता है, उसका नाम लिखना है। टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ये सारे क्वेश्चन रट लीजिएगा, आपके एग्जाम में पूरे के पूरे चांसेस हैं आने के, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि पंत जी का कौन सा महाकाव्य लोक जीवन का महाकाव्य है, ठीक है। जो सुमित्रा नंदन पंत जी हैं, आप लोग साठ में नाम इनका आएगा तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये पंत जी आ गया तो आप लोग समझ जाइएगा सुमित्रा नंदन पंत जी के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो सुमित्रा नंदन पंत का कौन सा महाकाव्य लोक जीवन का महाकाव्य, इसको लिखना टॉप लेवल का क्वेश्चन ये भी है। अगला क्वेश्चन है कि किस राज परिवार से पंत जी का घनिष्ठ संबंध था।
ठीक है, पिछले क्लासों में जब मैंने आप लोगों को क्लास कराया फर्स्ट ईयर वाले में, तो उसमें भी क्वेश्चन पूछा गया था। तो जो छात्र वीडियो देखे होंगे उनको तो ज़रा तुरंत मालूम हो गया होगा कि उनका जो पंत जी का घनिष्ठ संबंध है वो किस राज परिवार से है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है निराला जी। तो निराला जी का जो पूरा नाम है, ठीक है, वो नाम है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। इनको उपाधि मिली है निराला जी की। तो निराला जी के कब जीवन का प्रारंभ किस कविता से हुआ? जैसे बहुत सारे, जैसे कि हम ही अपने जो, जैसे कि आप लोग कह सकते हैं आपने पढ़ाई कर ली, पढ़ाई के बाद आप लोग कहीं नौकरी ज्वाइन की, तो आपकी पहली नौकरी कौन सी होगी? वो इसी तरह इसमें पूछा जा रहा है कि निराला जी के कब जीवन का, जब उन्होंने कब जीवन में प्रारंभ लिया तो उन्होंने पहले जो कविता लिखी थी वो कौन सी थी? ठीक है, वही क्वेश्चन पूछ रहा है। अगला क्वेश्चन है कि नई कविता का उद्भव किस काव्य धारा के अवसासन के उपरांत हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल का क्वेश्चन है, पढ़ लीजिएगा, एग्जाम में आने के चांसेस हैं। ठीक है, तो आपके एग्जाम में अति लघु उत्तरीय प्रश्न 10 पूछे जाएंगे, लगभग लगभग 95% चांसेज इसी तरह है, 90 यानी कि पंचानवे परसेंट चांस है कि 10 ही क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय में पूछे जाएंगे। हालांकि कई यूनिवर्सिटी अलग अलग हैं तो उनके नियम कानून अलग हो सकते हैं, तो लेकिन 95% यूनिवर्सिटियों में 10 ही क्वेश्चन आएंगे अति लघु उत्तरीय में। ठीक है, अगले क्वेश्चन पूछे जाएंगे लघु उत्तरीय में। तो लघु उत्तरीय में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे ये हम आपको बताएंगे। इसमें लिखा है कि केदारनाथ अग्रवाल का संक्षिप्त जीवन परिचय प्रस्तुत कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल का क्वेश्चन है कि केदारनाथ जी का जीवन परिचय के बारे में लिखना है, प्रस्तुत कीजिए मतलब लिखिए, डिस्क्राइब करिए, वही पूछ रहा है। तो इनकी जन्म कहाँ पर हुआ है, किस सन में हुआ, किस गांव में हुआ, इनके माता पिता कहाँ के रहने वाले थे, इनकी काव्य भाषा क्या है और इन्होंने अपने जीवन काल में कितनी रचनाएं रची हैं, इनकी काव्य भाषा कैसी थी, भाषा शैली कैसी थी और इन्होंने कितनी कविताएं लिखी, कितने, कितने निबंध लिखे हैं, कितनी रचनाएं रची हैं, यही सारा आप लोगों को डिस्क्राइब करके लिख देना है कम से कम 2 पेज में, तो आपको पूरे एग्जाम में नंबर दे देगा, 100% श्योर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि त्रिलोचन, ध्यान दीजिएगा, त्रिलोचन शास्त्री का संक्षिप्त जीवन परिचय दीजिए। तो संक्षिप्त परिचय लघु उत्तरीय में पूछे जाते हैं। लघु उत्तरीय क्वेश्चन आपको मैं बता दूं, लघु उत्तरीय में दो तरीके के क्वेश्चन आते हैं। एक में आपको संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है और कुछ क्वेश्चन उसी में होते हैं जिनकी संदर्भ सहित व्याख्या, और कुछ क्वेश्चन होते हैं जिसके आप लोगों को आंसर देने होते हैं, जैसे ये क्वेश्चन है। फिलहाल इस वीडियो मैंने, अ, जो संदर्भ सहित व्याख्या है वो प्रश्न नहीं इंक्लूड किए हैं, लेकिन उसके लिए मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगा तो उसमें इंक्लूड करूंगा कि कौन से टॉप टॉप के संदर्भ सहित व्याख्या हैं जो कि आपके एग्जाम में आने के चांस है। ठीक है, ओके, तो दो क्वेश्चन इसमें से हैं जो कि इस यहाँ पर कि जिनमें से आप लोगों को संक्षिप्त परिचय देना है, ठीक है, इनके जीवन परिचय के बारे में लिखना है। अब देखते हैं लघु उत्तरीय में और कौन से क्वेश्चन हैं जो कि टॉप लेवल के हैं।
लिखा है कि धूमिल के कवि, सॉरी धूमिल के काव्य कृतियों पर प्रकाश डालिए। तो धूमिल एक, ठीक है, कवि हैं, तो उनकी जो काव्य कृतियाँ हैं उस पर आप लोगों को लिखना है। फिलहाल आप लोगों को जो क्वेश्चन मैंने लिखे हैं ये सही से आप लोगों को समझ में आ रहे हैं, पूरी तरह आ रहे होंगे, आई होप तो मैंने क्लियर क्लियर लिखा है फिलहाल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि गुप्त जी की भाषा शैली पर प्रकाश डालिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का क्वेश्चन है। गुप्त जी का मतलब आप लोग समझ जाइएगा, मैथिली शरण गुप्त जी के बारे में बात हो रही है, क्योंकि इनका सर नेम है तो आप कंफ्यूज मत होइएगा कि पता नहीं कौन से गुप्त जी की बात हो रही है। तो जो मैथिली शरण गुप्त जी हैं उनकी भाषा कैसी है, उन्होंने अपनी भाषा में क्या रचनाएं रची, क्या है उनकी भाषा शैली के बारे में लिखना है। गूगल पे, इंटरनेट पे, सीरीज में क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा, आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला है कि प्रसाद की काव्य भाषा पर प्रकाश डालिए। जयशंकर प्रसाद जी की बात हो रही है। देखिए शॉर्ट इसी तरह आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो कंफ्यूज जरा सा भी नहीं होना, मैं आपको वही बता दे रहा हूँ, ठीक है। प्रसाद जी की काव्य भाषा भाषा पर प्रकाश डालना है तो जो जयशंकर प्रसाद जी उनकी काव्य भाषा कैसी थी, उन्होंने अपनी काव्य जो रचनाएं हैं वो किस भाषा में लिखी हैं ज़्यादातर, और उन्होंने किस भाषा के कवि हैं, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन आपको लिखने हैं, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निराला ओज, तो आप लोग समझ गए होंगे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की बात हो रही है। ओज एवं श्रृंगार के कवि हैं, सिद्ध कीजिए। तो जो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं वो ओज एवं श्रृंगार के कवि हैं, तो इसको सिद्ध करना है कि किस वजह से ये ओज और श्रृंगार के कवि हैं, क्या रीजन है, क्या कारण। जैसे हम कोई काम करते हैं तो किस लिए कर रहे हैं, आप पेपर देने जाएंगे तो किस वजह से देने जा रहे हैं, किस लिए देने जा रहे हैं। आगे फ्यूचर में कुछ करेंगे, पढ़ाई करेंगे, कंप्लीट होगी, आपको डिग्री मिलेगी, तब आपको वैकेंसी आएगी, वैकेंसी फॉर्म डालेंगे तो नौकरी मिलेगी। तो इसी तरह इन्होंने ओज एवं श्रृंगार के कवि इसको सिद्ध करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अज्ञेय के उपमान विधान पर प्रकाश डालिए। तो अज्ञेय अब क्या है, बहुत सारे छात्र जिन्हों को नहीं मालूम उनको बता दूं, सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय जी, इनके जो उपाधि है वो अज्ञेय जी है। इनको इनकी ये जो अज्ञेय लिखाते हैं ये, ठीक है, ये इनकी उपाधि है। तो इनका पूरा नाम मैंने आपको बताया, सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय जी, ठीक है। अगला प्रश्न आएगा टॉप लेवल का क्वेश्चन, इसका आंसर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अज्ञेय जी से संबंधित हंड्रेड परसेंट एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, जो जो मैंने बताया वो टॉप लेवल क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा सारे का आंसर, ठीक है। तो आप लोगों के एग्जाम में जो लघु उत्तरीय हैं उसमें से छः से सात क्वेश्चन पूछे जाएंगे, छः से सात क्वेश्चन दिए रहेंगे। उसमें लिखा होगा कि आप इन जो सात क्वेश्चन दिए गए इनमें से जिसके बारे में आप लोगों को अधिक जानकारी है उस वो पांच क्वेश्चन हल करिए। तो सात या छः क्वेश्चन रहेंगे जिसमें से आप लोगों को पाँच को हल करना है, याद रखिएगा, ठीक है। अब दीर्घ उत्तरीय यानी कि विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन आप लोगों को किस प्रकार के देखने मिलेंगे ये मैं आपको बता दूं।
विस्तृत उत्तरीय में जयशंकर प्रसाद के कामायनी महाकाव्य के लज्जा सर्ग के भाव, ठीक है, या वस्तु पक्ष की विवेचना कीजिए। तो जो जयशंकर प्रसाद जी हैं, उनकी जो महाकाव्य कामायनी है, जो कि बहुत प्रसिद्ध है, उसमें जो सर्ग, बहुत सारे सर्ग हैं, ठीक है, उसमें जो लज्जा सर्ग के भाव क्या हैं, वस्तु पक्ष की विवेचना कीजिए। कम से कम 500 शब्द में इसका आंसर देना याद रखिएगा। टॉप लेवल का क्वेश्चन है जयशंकर प्रसाद जी का से संबंधित विस्तृत उत्तरीय में इनकी जो कामायनी महाकाव्य से संबंधित क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाए, वो चाहे लज्जा सर्ग को लेकर हो या फिर किसी और से संबंधित हो, लेकिन कामायनी और जयशंकर प्रसाद जी से संबंधित हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा। तो पढ़ लीजिएगा, रट लीजिएगा, पक्का फंसेगा आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की काव्यगत विशेषताओं पर प्रकाश डालें। इनकी जो काव्य भाषा है, ठीक है, या काव्य जो, जो इनकी रचनाएं हैं, उनकी विशेषताओं का आप लोगों को वर्णन करना है, उनके बारे में डिस्क्राइब करके लिखना है, ठीक है, 400 से 500 शब्दों में, ठीक है, याद रखिएगा। कॉपी फुल करके आइएगा, वो पहले आप लोग कुछ भी लिखिए, मतलब पहले अच्छे से लिख दीजिए, उसके बाद बीच में आप लोग कुछ बना बना के लिख सकते हैं, पूरे नंबर मिल जाएंगे, क्योंकि बीच वाला तो कोई पढ़ता नहीं, आप सभी को ये ट्रिक मालूम ही है, मुझे बताने की आवश्यकता ही नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि रामधारी सिंह दिनकर, इनकी दिनकर उपाध्याय हो सकता है आपके एग्जाम में दिनकर ना आए रामधारी सिंह, तो आप लोग दिनकर आएगा समझ जाएगा रामधारी सिंह दिनकर जी के बारे में बात हो रही है। तो इनकी काव्यगत विशेषताओं पर प्रकाश डालना है, वही सेम क्वेश्चन है, लेकिन कवि जो है, लेखक जो है वो अलग है और वही सेम क्वेश्चन है, ठीक है, इसको भी पढ़ लीजिएगा, टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में आने के ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। लिखा कि अज्ञेय के काव्य की कला पक्षीय विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। तो अज्ञेय आप लोगों को मैंने बताया, सच्चिदानंद हीरानंद जो अज्ञेय जी हैं, उनकी काव्य की कला पक्षीय यानी कि उनकी जो काव्य उसमें उन्होंने क्या कला, ठीक है, कलाएं प्रस्तुत की हैं, उन्होंने अपनी जो भाषा है या फिर उनकी जो काव्य है, काव्य कृतियाँ हैं, उन्होंने उसके बारे में क्या विशेष किया है, क्या किसी उससे किसी चीज, किसी इंसान को या फिर किसी चीज़ को उसको बेनिफिट मिली हो, उसको लाभ मिला हो, वो विशेषताएं उनको आप लोगों को लिखना है एग्जाम में, ठीक है। सारे क्वेश्चन जो हैं उसका आंसर आप लोगों को गूगल या आपके पुस्तक में मिल जाएगा, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि विस्तृत उत्तरीय में आप लोगों के कम से कम आप लोगों को पूछे जाएंगे कितने क्वेश्चन, यहाँ पर नंबरिंग करने में थोड़ा मिस्टेक हो गई तो यहाँ पर तीन और यहाँ पर चार होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है। तो आपके एग्जाम में चार क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, चार हो सकता है कई कई यूनिवर्सिटी में पांच क्वेश्चन देखने को मिलेंगे दीर्घ उत्तरीय में, जिसमें से आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ कितने क्वेश्चन का आंसर देना होगा, दो का देना होगा लगभग यूनिवर्सिटियों में, और प्रत्येक क्वेश्चन के आप लोगों को नंबर मिलेंगे दस, तो दस दूनी बीस नंबर के आप लोगों को मिलेगा दीर्घ उत्तर यानी विस्तृत उत्तरीय। तो पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा सारे क्वेश्चन। ये जो पूरा का पूरा मैंने मॉडल पेपर अपने एक्सपीरियंस और पिछले मॉडल पेपर के अकॉर्डिंग मैंने बनाया है, इसमें से आप लोगों को मैं गारंटी दिलाता हूं कि 60 से पैंसठ परसेंट चांसेस हैं इसमें से एग्जाम में क्वेश्चन फंसने के। और भी बहुत सारे मॉडल पेपर हम आपके सामने प्रस्तुत करेंगे, बस आप लोग हमसे जुड़े रहिएगा, सारे क्वेश्चन का आंसर आप पढ़ लीजिएगा। तब तक हम नेक्स्ट मॉडल पेपर तैयार करते हैं, तब आप लोग नेक्स्ट के लिए तैयार रहिएगा, तब तक इस सारे क्वेश्चन का आप लोग आंसर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Telegram और व्हाट्सअप का, ठीक है, उससे ज्वाइन हो सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।